नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राना_प्रताप_राय, आपका दोस्त। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है health and beauty tips by Rana Pratap Roy, यानी कि मैं। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास है। आज मैं एरिस्टो का एक बहुत ही प्रसिद्ध प्रोडक्ट जिसका नाम है Pantop LS, Pantop LS capsule form में है और बहुत ही असरकारक है और इसके बारे में आज मैं पूरी जानकारी आपको देने वाला हूँ, बहुत ही आसान शब्दों में हिंदी में समझाने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ज़्यादा खास है, इसलिए अंत तक बने रहिए। और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। दोस्तों जो PantopLsCapsule है इसके अंदर लीवोसल्फ्राइड 75 mg में सस्टेन रिलीज फॉर्म में है और जो पैंटोप्राजोल है वो 40 mg में है और वो इंटरिकोटेड फॉर्म में है। यानी कि ये दोनों ही मेडिसिन का जो कॉम्बिनेशन है ये मिल करके लंबे समय तक आ, काम करता है। ये किस लिए काम करता है? देखिए, इसका काम होता है आ, जो स्टोमक है उसमें जो अतिरिक्त एसिड का सिक्रेशन होता है और जिसकी वजह से कई सारी बीमारियां होती है, जैसे कि गर्ड, गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज़ या फिर जॉलियंजर सिंड्रोम या फिर bowel syndrome, gas acidity, heart burn, peptic ulcer, इन सभी बीमारियों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। देखिए, जो स्टोमक है उसमें एसिड का सिक्रेशन होता रहता है और ये हमारे भोजन के पाचन में बहुत ही आवश्यक है। लेकिन जब कई कारणों से, चाहे वो खान-पान की वजह से हो या कई मेडिसिन आदि लेने की वजह से आपके स्टोमक में अतिरिक्त एसिड का सिक्रेशन होता है और वो बार-बार होता है, तो उस समय जो स्टोमक है उसकी अंदरूनी दीवार पर या जो आंत है उसके अंदरूनी दीवार पर छाले पड़ जाते हैं और छाले का ट्रीटमेंट अगर नहीं होगा तो वो धीरे-धीरे घाव में बदल जाएगा और घाव में एक प्रकार का आ, बैक्टीरिया होता है जिसका इन्फेक्शन हो जाता है, जिसको हेलिकोबैक्टर पाइलोरी बोलते हैं। आ, उस समय ये खतरनाक कंडीशन हो जाती है और आपको पेप्टिक अल्सर की बीमारी हो जाती है। दोनों ही प्रकार का जो पेप्टिक अल्सर है वो स्टोमक का अल्सर हो या फिर आपका ड्यूडेनल अल्सर हो, दोनों ही प्रकार का जो बीमारी है उसमें आप PantopLs का इस्तेमाल कर सकते हैं। PantopLs में जो पेंटोप्राजोल है वो अतिरिक्त एसिड का सिक्रेशन को आ, रोकता है और जिसकी वजह से पेट में जलन, दर्द आदि नहीं होता है। और साथ में जो लीवोसल्फ्राइड है ये एक प्रकार का प्रोकाइनेटिक एजेंट होने की वजह से जो स्टोमक और इंटेस्टाइन है उसकी जो मूवमेंट है उसको बढ़ा देता है, जिसकी वजह से जो भोजन हम लोग खाते हैं वो ऊपर आने की बजाय उसको नीचे जाने के लिए प्रेरित करता है और जिसकी वजह से जो भोजन है वो आहार नाल में बैक नहीं आ पाता है, जिसकी वजह से जो उल्टी आदि है वो नहीं हो पाता है। ये बहुत ही अच्छा एंटी गैस और एंटी एमेटिक मेडिसिन है जो पेंटॉप एलएस है। और इसका इस्तेमाल करने से अगर मान लीजिए जिसका पेट में अल्सर है, गैस एसिडिटी, हार्टबर्न आदि की समस्या है और साथ में जो भी खाता है पीता है वो वापस बैक हो जाता है, उल्टी हो जाती है, तो ऐसे पेशेंट के लिए बहुत ही अच्छा मेडिसिन है। प्रश्न इस बात का है कि जो पेंटॉप डीएसआर है या पेंटॉप डी है या फिर अन्य जो भी पेंटाप्राजोल युक्त मेडिसिन है उसका इस्तेमाल भी तो कर सकते हैं। देखिए उसमें भी पेंटोप्राजोल और कोई एंटी एमेटिक मेडिसिन होता है, लेकिन ये जो लीवोसल्प्राइड है ये उससे नेक्स्ट जनरेशन का है या नेक्स्ट लेवल का एक एंटी एमेटिक मेडिसिन कह सकते हो। जब अन्य दवाइयाँ काम नहीं करती है ठीक प्रकार से, तब इस मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए आपको। तो ये बहुत ही असरकारक मेडिसिन है। इसका इस्तेमाल कब करना चाहिए? देखिए इसका इस्तेमाल डॉक्टर की परामर्श से जैसे डॉक्टर बताए वैसे ही करना चाहिए आपको, लेकिन ज़्यादातर डॉक्टर यही सलाह देते हैं कि ये आपको खाली पेट लेना चाहिए। खाली पेट का मतलब सुबह नाश्ते से एक घंटा पहले या फिर नाश्ते के दो घंटा बाद लीजिए। क्या इसका इस्तेमाल सुबह के अलावा अन्य समय किया जा सकता है? तो हाँ, अन्य समय भी किया जा सकता है। मान लीजिए आपको रात को ज़रूरत हो रहा है इसका, तो आ, आप रात को भोजन से एक घंटा डेढ़ घंटा पहले आप ले लीजिए, जब आपका स्टोमक खाली हो रहा है उस समय आप ले सकते हैं, या फिर भोजन से दो घंटे के बाद आप ले सकते हैं इसको। कुछ लोगों का प्रश्न ये होता है कि इस मेडिसिन का इस्तेमाल फ्रेश होने से पहले करें या फ्रेश होने के बाद में करें। तो देखिए, आप फ्रेश होने किसी भी टाइम चले जाइए, लेकिन उससे कोई मतलब नहीं है, आपका स्टोमक खाली होना चाहिए। लेकिन आपका स्टोमक कब खाली होता है? सुबह के समय में आपका स्टोमक खाली होता है, क्योंकि अगर आप रात में भोजन कर रहे हो तो सुबह को आपका जो स्टोमक है वो खाली हो जाता है। अगर आप मिडनाइट में ले रहे हो और आपका स्टोमक भरा हुआ है, आ, बहुत ही आ, सवेरे एकदम फ्रेश हो रहे हो, तो उस समय की अलग बात है, लेकिन आमतौर पर सुबह को जो स्टोमक है वो खाली हो जाता है, तो उसी समय आपको ये लेना चाहिए। फ्रेश आप कभी भी होने चाहिए, कैप्सूल लेने के बाद में जाइए या कैप्सूल लेने से पहले आप फ्रेश होने चले जाइए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस आपका स्टोमक खाली होना चाहिए। अगर नाश्ता कर लिया आपने तो फिर नाश्ते के दो घंटे के बाद आप आ, इस कैप्सूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस कैप्सूल से साइड इफ़ेक्ट क्या-क्या हो सकता है? देखिए, इस कैप्सूल को लेने से दस्त हो सकता है, पेट दर्द हो सकता है, सिर दर्द हो सकता है, आपको सुस्ती कमजोरी आ सकती है, पीरियड आपका गड़बड़ हो सकता है, सांस फूल सकता है, बुखार आ, आ सकता है, आपको बदन दर्द हो सकता है, आपको आपको दस्त आ सकते हैं। तो ये सब परेशानी आपको हो सकती है। इसको कितने दिन तक इस्तेमाल करना चाहिए? इस कैप्सूल को पाँच से सात दिन तक का इस्तेमाल करना चाहिए नॉर्मल कंडीशन में। आ, अगर आपको गैस एसिडिटी हो रही है कई दिन से, तो अगर लंबे समय से एसिडिटी हो रही है आपको, तो डॉक्टर के परामर्श से आप इसको लंबे समय तक डॉक्टर की निगरानी में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको लंबे समय तक इस मेडिसिन का इस्तेमाल करना है तो आपके बॉडी में कैल्शियम और मैग्नीशियम की कमी हो सकती है, तो उसकी वजह से डॉक्टर की परामर्श से आपको कोई आ, कैल्शियम और मैग्नीशियम का जो आ, सप्लीमेंट है आ, वो लेना पड़ेगा। वो कैप्सूल और टैबलेट कुछ भी हो सकता है, तो डॉक्टर की परामर्श से आप उसको ले सकते हैं। तो दोस्तों PantopLsCapsule के बारे में संक्षेप में जो भी मैंने जानकारी दी है आपको अच्छी लगी होगी और ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा है हमारा वीडियो, हमारी जानकारी, तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना दोस्तों में, और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों इसी कामना के साथ कि आप सभी स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।